हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किस देश के पास सेल्फ डिफेंस का हक है और किस देश के पास नहीं है, ये कह पाना मुश्किल है। और ये भी कह पाना मुश्किल है कि किस अटैक को सेल्फ डिफेंस के कैटेगरी में रखा जाए। जिस तरीके से Israel और Iran के बीच में टेंशन बढ़ा है, अब ये डर लगना शुरू हो चुका है कि कहीं ये एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट, Global Conflict ना बदल जाए। रिसेंट Israel और Iran के बीच में टेंशन का वजह है इसी महीने के एक और दो तारीख के बीच में Damascus सीरिया में Iran के कॉन्सुलेट पे अटैक होता है, जिस अटैक में Iran के सात हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स की जान जाती है। उसके बाद Iran ये प्रॉमिस करता है कि वो इस अटैक का बदला लेगा और उसने Israel के ऊपर लगभग साढ़े तीन सौ से भी अधिक मिसाइल्स दागे, जिसके बारे में ये कहा गया कि ऑलमोस्ट 99% जो मिसाइल्स थे उसको डिफ्यूज कर दिया गया। इस अटैक के बाद यूरोपियन कंट्रीज और यूएस साथ में Israel बढ़ चढ़कर ये कहना शुरू कर दिए कि Iran के ऊपर और भी सैंक्शंस लगाया जाए। उसके बाद बेंजामिन नेतन्याहू ने यह भी कहा कि Iran ने जो अटैक किया है इस अटैक का बदला लिया जाएगा। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि Iran के nuclear facilities पे अटैक होते हैं। अब attack, counter attack, retaliation, self defence, ये सब इवेंट्स इतना ज्यादा हो गया है कि आप किसी भी वीडियो में किस पॉइंट को रखें और किस पॉइंट को ना रखें, ये खुद में एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। लेकिन इस चीज में कहीं से कोई संदेह नहीं है कि अगर आप यूएसए के साथ में हैं तो अगर आप गलत भी करते हैं तो वो सही हो जाता है, और अगर आप यूएस के साथ में नहीं हैं तो अगर आप सही भी करते हैं तो वो गलत हो जाता है। एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि इन सब इवेंट्स को हम बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करें, ताकि हमें समझ में आए कि अगर कल को यूएस हमें सपोर्ट करता है या किसी भी तरीके से हमारा तारीफ करता है तो हमें एक चीज ध्यान में रखना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि यूएस के दिमाग में कुछ ऐसा प्रोग्राम चल रहा है जिसके तहत यूएस हमें इस्तेमाल करना चाहता है। इस वीडियो में हम Israel और Iran के लेटेस्ट टेंशन के बारे में कुछ पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो, 1979 का इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद Israel और Iran के बीच में रिलेशन बेहद खराब हो जाते हैं, जहां पे Iran चाहता है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर बने और अपने सुप्रीमेसी को एस्टैब्लिश करे। अब Israel बढ़ चढ़कर ये बहुत बार बोल चुका है कि आज के डेट में अगर Israel के लिए कोई सबसे बड़ा थ्रेट है तो वो Iran है, जिसके तहत क्या होता है कि Israel के ऊपर मल्टीपल सैंक्शंस लगाए जाते हैं यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा और यूएस भी इसमें रहता है। अगर आप किसी भी देश का इकोनॉमी को खत्म कर देंगे तो वो देश ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है। मोस्टली जो अटैक्स किए जाते हैं वो अर्ली मॉर्निंग अटैक किए जाते हैं और 19 तारीख के अर्ली मॉर्निंग इस्फहान शहर, जो कि Iran के काफी इंपॉर्टेंट शहरों में से एक है, वहां पे Israel ने कुछ मिसाइल्स दागे, जिसके बारे में Israel के द्वारा ये कहा गया कि उस अटैक में कोई भी नुकसान नहीं हुआ है Iran को।
साथ में ईरान ने यह भी कहा कि Israel ने जो अटैक किया है, इस अटैक का ईरान अभी रिसेंट टाइम में कोई बदला नहीं लेगा। अब अगर आप यूरोपियन मीडियाज की माने तो यूरोपियन मीडियाज ईरान को इतना कमजोर दिखाते हैं, ऐसा लगता है कि ईरान के पास कोई क्षमता ही नहीं है। लेकिन एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद ज़रूरी होता है कि जो देश हमारा इनफैक्ट दुश्मन भी है, उसके जो कैपेबिलिटीज है उसे हम कभी भी कम करके ना आके। अगर Israel और ईरान के बीच में टेंशन है तो कहीं ना कहीं ईरान भी अपने हिस्से का होमवर्क बिल्कुल कर रहा होगा। और बीते कुछ सालों में जिस तरीके से Iran, Russia, China, North Korea ये सब करीब आए हैं, और इसमें से अगर आप देखेंगे तो नॉर्थ कोरिया, चाइना, रशिया ये एक न्यूक्लियर कैपेबल देश है। और जब हम बात करते हैं Russia, China, North Korea, Iran, इन सब देशों का जो रिलेशन है वो यूरोपियन कंट्रीज के साथ बेहद खराब है। तो हम कह सकते हैं कि दो जो ऑलमोस्ट ग्रुप क्रिएट हो गए हैं, उन दोनों ग्रुप्स के पास न्यूक्लियर वेपन है जो कि अपने आप में काफी थ्रेटनिंग है। एक चीज जो देखने वाली या सवाल पूछने वाली वो ये है कि अगर ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन आ जाएगा तो इससे ग्लोबल टेंशन बढ़ जाएगा, लेकिन अगर पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन है तो इससे ग्लोबल टेंशन क्यों नहीं बढ़ेगा? अगर यूएस के पास न्यूक्लियर वेपन है तो इससे ग्लोबल टेंशन क्यों नहीं बढ़ेगा? अब यूरोपियन कंट्रीज या यूएस अपने आप को मीडिया में इस तरीके से प्रोजेक्ट कर चुके हैं कि ये अपने आप को बता रखे हैं कि अगर दुनिया में यूएस ना रहे या उसके अलाइज ना रहे तो ये दुनिया रहने लायक नहीं रहेगी। इसे कहते हैं नैरेटिव को बिल्ड करना। उसी बीच अगर आप ईरान Israel या Israel पैलेस्टीन का अगर आप मुद्दे को पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि इस मैटर को सुलझाया जा सकता था बातचीत के माध्यम से, लेकिन यूएस और यूरोपियन कंट्रीज बातचीत का माध्यम ना चुन के वो वॉर का माध्यम को चुनते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर आप यूक्रेन रशिया वॉर को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यूएस और यूरोपियन कंट्रीज उनका जो बिहेवियर है रशिया के लिए वो हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक माइल्ड है। कहने का मतलब है कि अगर सामने वाला देश स्ट्रांग रहे और सामने वाला देश के पास न्यूक्लियर वेपन रहे तो यूरोपियन कंट्रीज और यूएस इनका बिहेवियर अलग हो जाता है। लेकिन अगर सामने वाला देश उनके हिसाब से कमजोर रहे तो ये लोग उसके ऊपर इतने अटैक्स करते हैं और उन सब अटैक को जस्टिफाई किया जाता है सेल्फ डिफेंस के नाम पे। ये 2023 का लेटेस्ट सिप्री का रिपोर्ट है जहां पे आप देख सकते हैं कि दुनिया को 41.7% जो वेपन है वो एक्सपोर्ट किया है यूएस, उसके बाद 10.9% एक्सपोर्ट किया है फ्रांस। तो अगर आप सिर्फ इसी डेटा को अगर आप देखेंगे और आप सोचेंगे कि अगर कोई देश ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 42% अगर वेपन बेच रहा है तो ये जो वेपन से जो पैसे आ रहे हैं इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है उस देश की इकॉनमी में। तो क्या कभी यूएस सोचेगा कि वो वॉर रुक जाए? क्योंकि अगर वॉर रुक जाएगा तो जो डिमांड या सप्लाई है वेपन्स का वो खत्म हो जाएगा। अगर वो खत्म हो जाएगा तो कहीं ना कहीं जो इकॉनमी है उस पर डायरेक्टली हिट पहुंचेगा। सेम चीज फ्रांस के साथ में भी है, सेम चीज रशिया के साथ में भी है। तो ये सब डेटाज या ये सब आर्टिकल्स पढ़ने के बाद एक चीज तो हमें समझ में आता है कि कहीं ना कहीं वॉर जो होता है वो अपने देश की इकॉनमी को चलाने के लिए बेहद ज़रूरी होता है। और उस वॉर में सफ़र कौन करते हैं? तो जो कॉमन सिविलियंस होते हैं वो सफ़र करते हैं, चाहे वो यूएस के हो, चाहे वो फ्रांस के हो, चाहे वो रशिया के हो, चाइना के हो, जर्मनी के हो, या इनफैक्ट वो ईरान या Israel के ही क्यों ना हो। उसके बाद अगर आप इस मैप को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा जो बीते सैटरडे संडे के बीच में ईरान ने जो अटैक किया था Israel के ऊपर, वो एक डायरेक्ट अटैक था, जिसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं ईरान को, इराक को, सीरिया को, लेबनान को, इन सबको इन्फॉर्म करना था। तो अगर आप इराक, सीरिया, लेबनान को या कुवैत को अगर आप इन्फॉर्म करते हैं तो कहीं ना कहीं जो चांसेस होता है वो काफी बढ़ जाता है कि ये सारे देश यूएस को बता देंगे पॉसिबल अटैक के बारे में, जिसका मतलब ये होता है कि कोई भी पॉसिबल जो अटैक है उसे डिफ्यूज करना काफी आसान हो जाता है। लेकिन वहीं लेबनान में जो हिजबुल्लाह है उसका बॉर्डर लगता है Israel के साथ में। कहने का मतलब है कि इन्हें किसी भी देश का एयर स्पेस को यूज करना नहीं पड़ेगा। तो इसीलिए जो एक्सपर्ट्स हैं जो इस वॉर को या इस टेंशन को काफी क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, उनके हिसाब से जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो है लेबनान का हिजबुल्लाह, और इसीलिए ईरान का खूब सारा इन्वेस्टमेंट है हिजबुल्लाह में। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि Israel एज एन कंट्री काफी स्ट्रांग है, इनके पास काफी अलग-अलग देशों का फंडिंग है, सपोर्ट है, इंटेलिजेंस गैदरिंग है। लेकिन फिर भी अगर कोई आपका पड़ोसी मुल्क है और उससे अगर आपके रिलेशंस अच्छे नहीं हैं तो वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई लूप होल ढूंढ ही लेगा, जिस लूप होल का इस्तेमाल करके वो आप पे अटैक करेगा। तो इन सारे अगर आप आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि first and last line of defence हर वक्त डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होना चाहिए। और मेरा ऐसा व्यक्तिगत मानना है कि वॉर कहीं पे भी हो, चाहे वो सीरिया में हो, लेबनान में हो या किसी और देश में हो, वॉर नहीं होना चाहिए। और अगर कोई भी ऐसा मुद्दा है जिसके कारण टेंशन बढ़ रहा है तो हमें डायलॉग और डिप्लोमेसी का ही इस्तेमाल करना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.